प्रभी जी हा कमसुन Video नहीं चला था क्योंकि ये जो आपका Studio है ये Studio माता दि का मंदिर इसमें है इसी घर में माताजी का मंदिर है और मंदिर में अभी आरती किर्तन हो रहा था आरती का समय था भगवती का बंदना हो रही थी इसलिए क्लास को 10 मिनट के रिये रोके थे और सब लोग आरती में थे, माता जी के आराधना में थे, पूरे कोटिलिया परिवार के लिए आराधना हो रही थी, कि हेमा, हम लोग के पूरे कोटिलिया परिवार के सदस को गुरू सिस दोनों को स्वस्त रखें, और शंबल परदान करें, मजबूती परदान करें, उनमें क पर मठता दें और शक्ती वो शक्ती दें ताकि आने वाले किसी भी एक्जाम के लिए सब लोग तैयारी में मस्त हो और आसानी से उनका रिजल्ट हो जाए तो जय माता दी बावू लोग बहुत अच्छी बात है गोड़ी बीनिंग बावू नेहा जी रूबी जी अमित साजी स मूल भीष्ञैं पर समय का बहुत सो दाहीं साथा च जैल के मनने भी आस्तारा जाहिए और समय में में गया भाद हो तो आराधन हम्हां 첫 ला कर लोग बहुत अच्छी बात खीं हमें चलीर कि शाख भाध यूश्या गया क मिला जए माट हाधि बाभू सब लोग में दिल से अशिरवाद, जै माता दी, सब दो लोगों को दिल से अशिरवाद, चली, स्टार्ट करते, हम बहुत अच्छा टॉपिक था, पिछले क्लास, आज इस टॉपिक को किलियर करे, मैं अभी फोन किया था, तो बोले, अभी सर आये हैं, आच्छा, मैं अभी फोन किया था, तो नई, अभी सर हो सकता है, वो लोग इसी रूम में, माता जी का मंदीर है, माता रानी का मंदीर है, इसी मंदीर में पूजा आर्चना हो रही थी, चलो बाबू, चले बाबू ध्यान चे सुनिएगा, अब दोखो, मौर्ज कालीन प्रसाशनिक व्यवस्था की चर्चा करते हैं, मौर्ज कालीन प्रसाशनिक व्यवस्था की चर्चा हो, तो पहला पॉइंट बनता है, कि मौर्ज कालीन प्रसाशनिक व्यवस्था के बारे मे जानकारी दो चीज से होता है, एक तो कॉटिल की रचना अर्थिसास थे, दूसरा मेगास्थनीच की रचना इंडिकास से, दो पुस्तक से, तीसरा होता है, जो सक साथ सक रुद्धामन का रुद्धामन पर्थम का जो जूना गडविलेक है, जूना गडविलेक से भी इसकी ज जानकारी मिलता है तो कोटिल की रचना अर्तिसास से मेगा स्थानीच की रचना इंडिका से और रुद्र दामन पर थम का रचना जू नागा डवीलेक से मौर्ज कालीन प्रसाशनिक व्यवस्था के बारे में जानकारी मिलता है होगे बाबू अब दोखो मौर्ज काल में क्या था तो कार्जपाली का व्यवस्थापी का और नियापाली का अभी बरतमान के परदीस में चलेंगे तो कार्जपाली का के परधान कोन है बाबू तो राश्टपती है बिधाई का के परधान कोन है परधान मंत्री है नियापाल तुमौत कुमार अपता जी जी निशीरे जोरह फी गरफ भालोज जी नियुट का नियुट एडिशन बुक मिलेगा, प्लीज बताईएगा, नियुट एडिशन बुक मिलेगा जोगरफी और बायलो जी का, बाबु अभी बुक कहां से मिलेगा, आप ही बताई ये बुक कहां से मिलेगा, अभी तो отп-land class चलने रहा आफिस तक नहीं खोलने दे रहा पंदर तारिक से था कि पंदर तारिक से कुछ इंफॉर्मेशन आएगा लेकिन फिर सरकार के दोरा इंडिकेशन आए कि नहीं अभी कोई कोजिंग संस्तान नहीं खुलेगी तो चली बहुत अची बात है रोचक बाबु द्यान चे सुनिएगा कोटिल की रचन अर्तिसाश्थ में राजा के सप्तांग सिधांत की चर्चा की आगे मतलग राजा के साथ सिधांत अब राजा के जो सप्तांग सिधांत है या कौन-कौन सा है तो राजा जनपद, अमति, दुर्ग, कोस, सैनिक और मित्र राजा के सब्तांग सिध्धामत में सातों का कभी अलाकि नाम नहीं पूस्ता है लेकि नाम याद करने के लिए कि राजा बनने के लिए ध्यान चुनेगा राजा बनने के लिए क्या क्या होनी चाहिए तो राजा बनने के लिए सप्तांग सिधांत में राजा होनी चाहिए जनपद होनी चाहिए और अमात मतलब मंत्री होनी चाहिए दुर्ग मतलब किला होनी चाहिए कोस मतलब पैसा होना चाहिए सैनिक मतलब सैनि सक्ती होना चाहिए और उनका मित्र भी होना चाहिए तराजा, जनपद, आमात, दुर्ग, मित्र, सैनिक और कोश होना चाहिए कुल कितना बाबू? साथ फिर से एक बाद, आँ बहुत अच्छी बात कोश्चन बुछेगा, राजा के सब्तांग सी दानत में कौन कोन आता है? तराजा आता है, जनपद आता है, अमात आता है, दुर्ग आता है, कोश आता है, सैनिक आता है, और मित्र आता है अब कोश्टन बुछेगा किंद्री ये प्रशासन, मतलब किंद्र सरकार किंद्र का प्रशासन कैसे होगा, राज का प्रशासन या प्राम्ती ये प्रशासन कैसे होगा, नगरी ये प्रशासन कैसे होगा, तीनों को बार दिया गया और सबसे प्रशासन की सबसे छोटी काई ग अगर खा गें फिप्टी फिप्टी कर दिया गें अब देखें मौर्जकाल में प्रसाश्टिंग वेवस्था में सबसे उंचा पद राजा का होता था सबसे उंचा पद राजा का होता था उन्हें सहता देने के लिए कई परकार के मंत्री होते थे मौर्जकाल में असोक के सास अब देखो एक मजबूत नोकर्साही ब्यवस्था का परमान मिलता है जिसे दो भाग माटा गया तिर्थ महामात्र और दूसरा अध्यक्ष्ट तिर्थ मतलब उंचे अस्तर का पदादिकारी को तिर्थ कहा गया और नीचे अस्तर के पदादिकारी को अध्यक्ष कहा गया अर्थ सास्त में 18 परकार के तिर्थ एबम 27 परकार के अध्यक्ष की चर्चा मिलती है अर्थ सास्त में कोटिल की रचना अर्थ सास्त में क्या कहा ग कुछ का नाम याद रखना है तो बहुत अच्छी बात है। गवर्नर बनाय जाता था। राजा का जेश्ट पुजो राजा का उत्राधिकारी होता था। राजा सुका निर्धारन करते थे राजा सभी भागते राज कोस में जहां पर पैसा जमा होता था। अब ये क्या काम करता था कौन सन निधाता जो बित मंत्रा लेकर नियंतरन में अब देखो नायक क्या था। नायक युद्ध भूमी में सेना का नित्रित करता था नायक नायक नाम से इसका मतलब है नायक सेनापती से नीचे का पड़ता था। और नौसेना सबका राता था परधान थलसेना नौसेना को जलसेना करते हैं उस समय बायूसेना तो था नहीं लेकिन सेनापती के नीचे बाले पोस्ट को नायक करते थे जो युद्ध के मैदान में सैनिकों का नित्रित करते थे युद्ध के मैदान में सैनिकों का नित्रित आठ अब देखो प्रसस्ता क्या था? राजा जो कुछ संदेश देता था, राज की अभिलेख जो होता था, राज की अभिलेख को राज की आदेश को लिपिवद करने बाला पदादिकारी प्रसस्ता कहलाता था, राज की आदेश को लिपिवद करने बाला पदादिकारी प्र है धिता ध्यक्ष कि बहुमी का पर्धान होते थे लक्षना ध्यक्ष छॉलाट भ सक जो चापा खाना है जा मुद्रा की चापा होती थी राद़ परधान गंिका ध्यक्ष बैश्यां के अधिकारी मतलब उस काल में वैश्या विर्ति भी चल लही थी और इस पर नियंत्रवन अस्थापित करने के लिए गनी का ध्यक्ष होता था, फिर से सुनिएगा बड़ी महत्पुर्ण चीज सवाइस ध्यान से सुनिएगा याद हो जाएगा, पाला क्या बता है, मंत्री या पुरोहित परधानमंत्री होते थे, पुरोहित परधानमंत्री राजा को सलाह देते थे, कोश्चन बूचेगा, धनानंद के पुरोहित धनानंद के मंत्री कौम थे, चानक थे, सलाहकार पद पर थे, जो राजा के बाद सबसे महत्पुर्ण उपद होता था, कोश्चन बूचेगा, सेनापती सेना का परमुख होता था, से याद रखेंगे कि 16 अगस्त या आठ अगस्त 1932 को क्यमूनल अबाड़ आया और आठ अक्tightूबर 1932 को बायूशेना का गठन किया गया तो उस से पहले बायूशेना तो था नहीं उससे पहले दो ही सेना था जल सेना था और ठल सेना था तो यहाँ पर भी जल से نہ है और थल से ना है युवराज राजा का जेस्ट पुत होता था जो राजा केबाद उनका पद होता था शमाहर्ता क्या था राजस विभाग के परधान और संणी धाता क्या था राजकोष का परधान होता था युद्भुमी का मेसेना का नायक करते थे राजकी आदेश को लिपिबद करता था कौन सब प्रसस्ता बन विभाग का परदान आत्विक वानिजीक अध्यक्ष कौन था तो वानिजीक अध्यक्ष पन्याध्यक्ष वानिजीक अध्यक्ष पन्याध्यक्ष राज किये किर्सी भूमी का संग्रक्षक या राज किये भूमी का संग्रक्षक सीता ध्यक्ष लक्षना ध्यक्ष छापा खाना जहां पर छापाई होता था उसका कोश्चन पुछेगा छापाई खाना का ध्यक्ष लक्षना ध्यक्ष और बेस्याओं का अधिकारी कोन होता था गनिकाद्यक्ष ये था किसका केंद्रिये प्रशासन या क्या था बावु केंद्रिये प्रशासन अब जरासा देखा जाए केंद्रिये प्रशासन के बाद जला प्राम्त में चलते हैं प्राम्त अब ध्यांच सुनिगा हमने कहा था याद करेंगे दिमाग पर जोर देंगे हम प्राम्तिय प्रशासन मौर्द समराट में प्रशासन को केंद्री करन करने के लिए प्रशासनिक द्रिष्ट्री कोन से कई छोटे छोटे प्रशासनिक इकाई में विभक्त किया गया था सबसे बड़ी प्रसाशनिक इकाई थी प्रांत सबसे प्रसाशनिक इकाई काई थी प्रांत मतलब राज प्रांत को चक्र या युवा भी कहा जाता है प्रांत को चक्र या युवा या राज कहा जाता है प्रांत को चक्रिया युवाया राज कहा गया प्रांतों में राजा के परिवार के ही सदस को युवराज की नुक्ति किया जाता था हम लोग पताये थे जिसे आरे पूर्त पुत्र कहा जाता था जिसे कुमारिया आरे पूर्त पुत्र कहा जाता था इसका मतलब है प्रांत के परधन राजा के पुत्र या राजा के परिवार के किसी सदस को बनाय जाता था जिसका परांत पती को क्या कहते कुमार या आरे पुत्र कहा जाता था अब देखो मौर्ज समराज असोग के काल में परांतों की संख्यां 5 मिलती है अच्छा गलत बोल दिए राजा बाबु भन् आठ अक्टूबर 1932, ठीक तो है, आठ अक्टूबर 1932 को, आठ अक्टूबर 1932 को, एर फोर्स का गठन हुआ, और हमने आपको कोश्चन पूछा, कोश्चन पूछा, हमने आपको एक और कोश्चन 1932 से जोर दिया, कि कैमीनल एवाइड, कैमीनल एवाइड कोश्चन पूछेग किमिनल अबाइड की घोशना कब किया गया तो 16 अगस्त 1932 को किमिनल अबाइड की घोशना किया गया हो गया अब देखो बाबु ध्यान चे सुनियेगा हो गया 17 सेप्टेंबर 17 सेप्टेंबर को क्या हो गल्ती बोलजी नहीं ठीक है अब आप फिर से एक बार गुरू जी ध्यान से सुनियेगा कोशन पुछेगा कि किमिनल अबाइड की घोशना कभ किया गया संपरदाइक निरने की घोशना कभ किया गया तो 16 अगस्त 1932 लीख देते हैं ध्यान से सुनिएगा संपरदाइक पंचाट संपरदाइक पंचाट जिसे काते कमीनल कमीनल अबाइड की घोषना कब किया गया 16 अगस्त 1932 16 अगस्त 1932 याद करने के लिए 16 आठ बतीश 16 आठ बतीश और 8 अक्टूबर ध्यान सुनिएगा 8 अक्टूबर 1932 को एरफोर्स एरफोर्स 8 अक्टूबर 1932 या दोनों याद रखियेगा एरफोर्स 8 अक्टूबर 1932 हो गया 8 अक्टूबर 1932 बावू किलियर हो गया फिर से सुनिएगा कैमिनल अल्यबाइड संप्रदाइक पंचाड 16 अगस्त 1932 को 16 अगस्त 1932 को एरफोर्स 8 अक्टूबर 1932 को किया गया साहिर बाबू किलियर हो गया, राकेश बाबू किलियर हो गया, सब लोग ठीक है, चलो बहुत अच्छी बात है, आग या बढ़ते हैं, स्पीड में बारे जराज टॉपिक को भी बेटा निकालना है, अब असोक के काले परामतों की संक्या पांच थी, पांचो का पांचो या रखना है, पांच में पांचो का पांचो याद रखेंगे बड़ी महत पूरें, याद रखेंगें उत्रापध तकशिला, उत्रापत तक्षिला दक्षिनापत सुवर रिंगिरी अब अंती उजैनी कलिंग की राजधानी तोसरी अब प्राची की राजधानी पातली पुत्र हो गया प्राची की राजधानी पातली पुत्र हो गया प्राची की राजधानी पातली पुत्र कहा गया अब नगर ये प्रशासन के बारे में जानकारी मेगास्थनीज की रचना इंडिका से इसमें इंडिका में कहा गया कि नगर का प्रशासन नगर परशद के द्वारा अब नगर परशद की अध्यक्ष को नागरक कहा गया नगर की अधिकारी को उन्होंने एक गुरो न परशासन एक नगर परशत के द्वारा किया जाता था जो एक समीति के द्वारा चलाई जाती थी। नगर परश्द को कितने समिती तो 30 सदस ये समिती के दोरा, कितने सदस ये समिती बाबू, 30 सदस ये समिती के दोरा चलाई जाती थी, जिसे 6 उप समिती में बांटा गया था, और 6 उप समिती में परतेक में कितने सदस थे, 5 सदस, परतेक में कितने सदस थे, 5 सदस, फिर से एक मौर्ज काल में प्राम्तों को पुना जिला जिला को कहा गया बिशय प्राम्तों को कहा गया जिला को क्या कहा गया प्राम्तों को जिला अबाता गया जिला को क्या कहा गया बाबु बिशय जिला को क्या कहा गया बिशय इसके परधान को बिशय पती बिशय के परधान को बिशय प्रशाशन दूसरा प्रांतिय प्रशाशन दूसरा प्रांतिय प्रशाशन दूसरा प्रांतिय प्रशाशन दूसरा प्रांतिय प्रशाशन तीसरा नगरिय प्रशाशन चोथा गौंग के प्रशाशन हो गया अब प्रांत और नगर में क्या था अंतर देखो भई अब प्रांत हो गया राज या नगर हो गया सहर एक राज में कई सहर हो सकते हैं एक राज में कई सहर बिहार राज है बिहार राज में कई सहर है कई नगर है पतना नगर है मुझभपरपूर नगर है भागलपूर नगर है दर्वंगा नगर है गया नगर है रोतास नगर है तो एक प्राम्त में कई नगर हो शकते हैं और नगर का प्रशासन नागरिक के द्वारा जिसे पर्थम नगर का प्रशासन एक नगर परशासन एक पर दियक्षको नागरी कहा गया जिसे मेगास्थिनी जीने अगरोनुमाई कहा नगर परशती सदस्य समीति के दोरा चलाई जाती थी जिसे छो उपसमीति में बाटा गया था परते उपसमीति में पाच पाच सदस हुआ करते थी हो गया अब एक वार जल्दी से चर्चा कर ले प्रसासनी प्रशासन को राजा को सहाथा देने के लिए एक मंत्री परशद की भी चर्चा मिलती है यह जो मंत्री परशद था ध्यान चे बहुआ सुना यह जो मंत्री परशद था इसमें क्या क्या भई तो कोटिल की रचना अर्थ सास्त में असोक के काल में ब्यूरो करेट की चर्चा मिलती है कोटिल की रचना अर्थ सास्त में 18 परकार के अध्यक्ष और 17 परकार के तिर्थ महामात्र और 27 परकार के अध्यक्ष की चर्चा मिलती कुछ पदादीकारी का नाम यहाँ याद रखेंगे कुछ पदादीकारी में कॉन कौन होगा एक होगा मंत्री ध्यान सुनिएगा है यहाँ घरत प्रत्व का प्रत बाट्रान है अनुशेद एक में परिभासित किया गया है क्लियर अब देखो मंत्री या पूरोहित राजा के सलाकार होते थे जिसे परधान मंत्री कहा जाता था सेना पती सेना के परधान लेकि युद के मैदान में सेना के परधान को नायक कहा जाता था युब राज क्या था, राजा का उत्रादिकारी जो राजा का बरे पुत्र होते थे समहर्ता राजस विवाग के परधान, शनी धाता राज कोश का परधान, नायक युद भूमी में सेना का परधान उसके प्रसस्ता राज की अभिलेत को लिपी बद करता था कोश्चन पुछेगा प्रदस्ता प्रसस्ता में अंतर प्रदस्ता होता था ध्यान सुनीगा प्रदस्ता यदी कोश्चन पुछेगा प्रदस्ता तो यह क्या था कारागार कारागार यह जेल का परधान कारागार का परधान जिल का परधान प्रधस्ता होता था ध्यान चे सुनिए गा कोशन उपीज है लक्ष न द्यक्षि पले तो के बाद या किंदर के बाद पराम्त क amps ये भिभाजन किया गया था पराम्त में एक to राजकी परिवार से ही जूरा रहते हैं जिनको कुमार या आरी पुत्र कहा गया के लिए मोर्जकाल में असों की caution में कहा जातका है समाच पूरे देश को पूरे राष्ट को पूरे राष्ट को पांच परांतों में माता गया उत्रापत, तक्षिला, दक्षिनापत, सुवरंगिरी, प्राची का पातली पुत्रे अबंती का उज्यनी और कलिंग की राजधानी तोसली हमने कहा था आगे जब चर्चा करें थे, अपने राज़ा अभिशेक के 8 बर्स के पर शात 9 बर्स में जो कलिंग पर आकमन किया था बताय थे, कलिंग की राजधानी तोसली थी, उसका सासक नंद राज था उसका सासक क्या था बावू? नंद राज था अब एग्रोनोमाई और एरिस्टोनोमाई ध्यान सुनीगा एग्रोनोमाई और एरिस्टोनोमाई दोनों अलग-अलग है एग्रोनोमाई एरिस्टोनोमाई विकास कुमार जी एरिस्टोनोमाई यहाँ पर क्या है एग्रोनोमाई वहाँ पर क्या बता है एरिस्टोनोमाई सरक बिभाग सरक निर्मान बिभाग के परधान को क्या कहते एरिस्टोनोमाई कहा गया किलियर अब यहां पर कोशन फिर बनता है द्यान से सुनीगा कोशन बनता है कि नगर के परधान नागरक कहलाते थे नगर के परधान नागरक कहलाते थे अब कोशन पूछेगा नगर के परध एक बिनस रुक जाएंगे एक चीज एक चीज एरिष्टोनोमाई और एगरोनोमाई में कुछ कनफ्यूजन है एरिष्टो हाँ प्रसस्ता उल्टा हो गया ध्यान चीज शुनिएगा चलिए एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट बहुगा लोग एक मिनट रुक जाएगा बड़ी सुन्दर चीज है एक मिन प्रसस्ता बार्यं जया ऊFor convention साथ कीज़ाई एक मिनट टान बार शीजन्दर लोगो ठंगद रहिए कैश्टोन सण ताогन उल्टोन थाह ऱे पंड़िगन lingering Chest का एक मीनट रुख जाहिएगा एक चीज हमको चुकि जो चीज तुरत उसको किलियर होना चाहिए क्योंकि एक जगा लिखा हुआ था अपोजिट एक जगा लिखा हुआ था अपोजिट हलांकि हम चलो देख लेंगे अभी अभी मेरे पास जो स्रोत है वह नहीं दिख रहा है हम बता देंगे अगले कलास में अगले कलास में हम जरूर बता देंगे एक क्वेशन है कि मौर्ज काल में मौर्ज काल में नगर प्रशाशन एक मिनर्स रूक जाइएगा चली बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत अच्छा एक चीज मिल देखे मिल गया अब कंफीजन दूर हो गया एक कुष्ण हाँ बहुत अच्छी बात है हमने एक मिस्प्रिंट यहां पर लिखा हुआ है उसलिए हमने उसको फिर से रीचे किया कि कहीं या सही है या कहीं या गलत है तो उसमें जो रीचे किया उसकी अधार पर हमने देखा कि बाबू मौर्जकाल में जो एगरोनोमाई था वो मार्ग निर्मान के अधिका आई थे बहुत अच्छा एगरोनोमाई था वो मार्ग निर्मान के अधिका आई थे एग्रोनुमाई, यहाँ पर एक मिस्प्रिंट है बावू, बावू एक प्रिंट, यहाँ पर नगर्ब के परधान को एरिस्टोनुमाई कहा गया, आया जो एग्रोनुमाई है, यह क्या था, मार्ग सरक भी भाग, मार्ग भी भाग, या सरक भी भाग के परधान थे, मार्ग निर्मान जो करता था उसके परधान थे एग्रोनुमाई तो यहां पर एक चीज मिस्प्रिंट है ध्यान से सुनियेगा मितलेस बाबु पानी का घनत भी गल्ल टैप है देख लेंगे देखो बाबु प्रदस्ता क्या होते थे ध्यान से सुनिएगा प्रदस्ता होते थे प्रसस्ता और प्रदेश्टा प्रदेश्टा होते थे फोजदारी न्यायले की न्याधिस होता था अब प्रसस्ता होता था राज की आलेक को लिपिवद करना ठीक तो है इसमें प्रदस्ता तो ठीक है यहां पर प्रसस्ता राज की या देश को लिपी बद करना है, बिल्कुल सही है, प्रदस्ता क्या है बाबु, यहां पर हमने प्रदस्ता कहा, कारागार का पर्थान, या इसे कहेंगे फौजदारी अदालत, क्या कहेंगे बाबु, फौजदारी अदालत के पर्थान, फौजदारी मारपीट वला अदालत ह फौज़दारी अदालत के परधान, बिल्कुल सही है बाबु, चलो, एग्रोनमाई, आप देखो बहुत अच्छा, एग्रोनमाई सरक, एरिष्टोनमाई क्या था बाबु, एरिष्टोनमाई, यहां पर लिख दिए, एरिष्टोनमाई, नगर के परधान, नगर का प्रसासन, एखन नगर परशद के दवारा जिसमें 30 सदस होते थे तीस सदस को कितने भागों में तो पांच वपभाग में जा सशारी चाह परदान को भीषय परती कहते है प्रसासन की सबसे निचली काई गोंगोंग के परधान को गरामनी कहा जाता है अब दोको इसका बरगी करण कैसे था ध्यान से सुनिएगा इसका बरगी करण कैसे था जैसे अभी अभी का जो बरगी करण है उसी से मिलता जुलता है पर सुन्दर एसकेचिंग की हैं हमने ध्यान से सुनिएगा देश को क्या कहा गया? समराज कहा गया दिखाई देरा है आप लोगों को? दिखाई देरा है जल्दी से बताएंगे सौन बिल्कुल सही है, मनिश कुमार जी, रंजन कुमार जी, सिकंदर महान हो गया, दिखाई देरा है या? जल्दी से बलो, दिखाई देरा है देश को समराज कहा गया, इसके परधान राजा होते थे समराज के परधान राजा होते थे, समराज के परधान कौन होते थे? राजा होते थे समराज को बाता आगे प्रांत में प्रांत को क्या कहेंगे राज कहेंगे प्रांत को क्या कहेंगे राज कहेंगे प्रांत को क्या कहेंगे जल्दी से बोलो प्रांत को क्या कहेंगे राज कहेंगे राज को ही हम लोग कहते हैं सूबा या चक्र या प्रांत इसके प्रधान को कुमार या रामत या आरे कुमार कुमार या आरे पुत्र कुमार या क्या कहांगे आरे पुत्र कहा जाता है या जिसे ही प्राम्त पती भी कहते हैं क्या कहते हैं प्राम्त पती अब देखो राजी के नीचे कमिशनर को क्या करें मंदलम के परधान को प्रदेश्टा कहा जाता है अब कोश्चन पूछेगा अब अब ध्यान से सुनना कोश्चन अभी भी देश को देश कहा गया भारत को कई राजी में माटा गया कई परांत को कई राजी को कमिशनरी में माटा गया परबंदल में माटा गया कई परबंदल को फिर जिला में माटा गया परबंदल के दिन क्या है भाई जिला है जिला को क्या कहेंगे बिशे के परधान बिशेपती फिर जिला को अनुमंदल में बांटा जाता है अनुमंदल को क्या कहेंगे अस्थानिये कहेंगे अनुमंदल में लगबर आठ सो गउं का समू आया इसका अस्थानिक परधान अनुमंदल के कौन हुए अस्थानिक हुए अनुमंदल के अधीन परखंड हुए परखंड को संग ग्राम को ग्राम के परधान को ग्राम को ग्राम के परधान को ग्राम को ग्राम के परधान को ग्राम को ग्राम को ग्राम के परधान को ग्राम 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 को ग् इसका विभाजन कमिशनरी में अब कोश्चन बूछेगा इसका विभाजन कमिशनरी में था तो कमिशनरी को क्या करते हैं मंदलम कमिशनरी को क्या करते हैं मंदलम कमिशनरी को फिर जिला में जिला को क्या करते हैं बिशय जिला को बांटा गया अनुमंदल में अनुमंदल में अनुमंदल को क्या करते हैं अस्थानिये अनुमंदल को बांटा गया प्राम्त में प्राम्त के लिए टर्म क्या आया है संगरहन और फिर प्राम्त को बांटा गया गौं में गौं के लिए क्या आया है गौं के लिए क्या आया है फिर से सुनिएगा महाबीर कुमार साजी सिकंदर का महान सिकंदर महान की मिर्टु कभ हुई थी तीन सो तैसी सिपूर में चलो बेबी लोन में अ फिर का में अब यहाँ पर एक छीज धियान से सुनिएगा बड़ी सुन्दर कोश्चन है अभीका बर्गी करन में यही है अभीका भी बर्गी करन यही है देश को राज में राज को कमिशनरी में कमिशनरी को जीला में जीला को अनुमंडल में अनुमंडल को प्रखंड या क्या है भाई प्रखंड है ब्लोक है ब्लोक को किसमें बावू तो ब्लोक को गों में अब गों को फिर बांटा गया वाज में गों को बांटा गया वाज में अब देखो गों के परधान अब इसका परधान देखा जाए तो कोश्चन पूछेगा किसके परधान कौन है तो देश या समराज या प्राम्त राजा कि इसके अध्यक्ष को राजा प्राम्त के परधान प्राम्त पती जिसे क्या कहते हैं कुमार भी कहते हैं या आरे पुत्र कहा जाता है असोग के काल में परांतों की संख्यां कितनी थी बावु पांस थी उत्रापत तक शिला, दक्षिनापत, सुवरनगिरी, पराची, पातली पुत्र पराची के था बावु? पराची, पातली पुत्र उसके बाद अबंती, उज्जैनी और कलिंग की राजधानी तोसली बिशय के परधान को जिला के परधान को बिशयपती अनुमंदल के परधान को अस्थानिक अनुमंदल के परधान को अस्थानिक परखंड के परधान को गोप और गौंग के परधान को गरामिनी गौंग के परधान को गरामिनी गौंग के परधान को गरामिनी हो गया चरी एक ध्यान से सुनियेगा अब देखो यहां पर यह चीज तो निकाल गया अब देखो बहुत अच्छी बात है ध्यान से सुनना यह टोटल का टोटल डिफिरेंस निकल गया टोटल का टोटल डिफिरेंस निकल गया समझ भी गया हम लोग एक वार जल्दी से देख लेंगे इसे स्ट्रेक्शर को तो मजा जाएगा हमने क्या का देश के परधान देश के परधान राजा होते थे अभी भी चलेंगे मोदी जी परदान है पुरे देश के परदान है आर्जपुत्र को प्रांत के गवर्नर के नाम से भी जाना जाता था वही चीज हो गया प्रांत पती को ही गवर्नर कहा जाता था राजा को प्रांत चक्रिया राजा को प्रांत चक्र शूबा उसका कुमार आर्जपुत्रिया प्रांत पत कहा गया जिला को फिर किसे में अनुमंडल में अस्थानी असनिये प्रधान अस्थानी परखंड को संगरहन संगरहन कोlooking चannel गन को क्या के गरामी नी हो गया अब आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ा जैंब ध्यान चे सुनिएगा गुप्तचर वेवस्था मोर्जकाल में एक मजबूत गुप्तचर वेवस्था का भी प्रमान मिला है इसे गुड़ पूरूस कहा जाता है गुप्तचर वेवस्था को क्या कहते ह कितने प्रकार के, दो प्रकार के, पहला होते थे संस्था, दूसरा होते थे संचार, संचार मतलब क्या हो, कॉम्निकेशन, संचार मतलब क्या हुआ, कॉम्निकेशन, मतलब जो घुम घुम कर गुपचारी विवस्ता करेगा, वो संचार होगा, जो एक अस्थान पर रह कर सभी का प्रकौब सब्सथे राज़ा होता है। और सभी का परकोप, सभी का परकार्दो परकार का था, एक ता बाबु धर्म अस्थानिये न्याले, और एक ता कंटक सोधन न्याले, कंटक सोधन न्याले को फोजदारी अधालत कहा गया, अधर्म अस्थानिये न्याले को क्या कहा गया, दिबानी मतलब क्या हुआ, माल पानी के लिए जगरा हो गया तो दिबानी और फॉजदारी मतलब हुआ जोटा जोटी फैटां फैटा के लिए फॉजदारी हो गया अब देखा बाबु त्यांच शुनिएगा जदी क्वेश्चन बुचेगा मारकात के लिए फॉजदारी और पैसा कवरी का धन संपती के विबाद के लिए धर्मस्थणिये को क्या कहें गरेंगा दीबानी अब दिबानी अदालत और फोजदारी अदालत अभी क्या बतायते प्रदेश्टा फोजदारी अदालत के परधान होते थे अब दो कोई यहां पर कौन होगा आगया फोजदारी अदालत के परधान कौन होगा प्रदेश्टा लिखा हुआ भी यह बता चुके भी है अध्यिबानी अदालत के परभान वेभारिक हुआ करते थे समाज में चलते हैं मौर्ज काल में समाज में वर्नास्रम वेवस्था परधाई था वेवस्था का मतलब हुआ वर्नाफारित जिसमें ब्राहन वर्ग का सबसे उंचा अस्तान था अब देखो भाई मौर्जकाल में भले ही चंदगुप्त मौर्ज के जाती के रूप में निम्न जाती का बताएगे है हमने कहा था चंदगुप्त मौर्ज के जाती के सम्मन्द में कि भल बौद साहित और जैन साहित में उन्हें छत्रिये माना गया है इसके अत्रिक जितने भी शुरूत है सबने निम्न कुल से उत्पन संतान माना है निम्न जाती से संतान माना है जाए चाहे गारगी की रचना गारगी संगता हो छमेंद की रचना बिरहत कथा मंजरी हो या विशागदत की रचना मुद्रा राक्षा सो सबने क्या का गया निम्न कुल बताया है अब कोश ब्रामन बेदपाट करने बाले ब्रामन को भूमी अनुदान दिया जाता था जिसे ब्रमदय भूमी कहा जाता था जिसे क्या कहा जाता था ब्रमदय भूमी कहा जाता था अब देखो बाबु ध्यांत शुनिगा ब्रामन और बेदपाट अब देखो एगो महावीर कुमार करीब एक सो से डेर सो बार अभी तक आ चुका है उनका प्रश्ण पहले आ रहा था कि सिकंदर महान की मिर्टू कब हुई इसका मतलब है आप लोग बैया की चीज नहीं परते हैं और याने तो कलास नहीं कर रहे हैं तो बाबु एक बार जो मेटेरियल दिया गया उसको पर ले तक्षिला के सासक अंबी को पराजित किया उसके बाद पोरब के सासक पोरस को पराजित किया उसके बाद पैठान उनका पोटर पोटरना उसका अंतिमाकरण था ब्यास नदी को पार करने से सिकंदर की सेना ने मना कर दिया ब्यास नदी को क्या काते भी पासा नदी कहा जात अपनी लोटने को आदेश दिया। और अस्तल से ना को खुल अपने ही नित्रित में पीछे लोट रहा था अफिर का के बेविलोन में तीन सो तैसी इसी पूर में वह सिकंदर और उनका घोर अबुक्य फराल की मिर्तु हो गई वहीं पर उन्हें दफना दिया गया सिकंदर में सिरोनिया या मक्धुनिया बेद का पाथ परता था यग करते थे कर्म कंद करते थे तो उनको दान में दिया जाता था भूमी उन्हें ब्रह्म दे भूमी क्या करते हैं ब्रह्मन को दान में दी गए भूमी को क्या करते ब्रह्म दे भूमी जो टेक्स फ्री होते थे क्या होते थे बाई कर्मुक्त होते इस काल में क्या है बाबू समाज में ब्राह्मन धर्म के मानने वाले लोगों की संक्या बहुत ज्यादा थी हलाकि मौर्चा सक असोक ने बहुत धर्म को परचार परचार खुब करवाया क्योंकि बताय थे इनका बहुत धर्म नीजी बहुत धर्म था असोक कलिंग युद के प बीकास कुमार कि धनिवार बाबू अब इस काल में ब्रहमन धर्म को मानने बाले लोग बहुत ज्यादा थे लेकिन मौर्ट साथ सक असोक ने बहुत धर्म का प्रचार प्रचार भी किया था इसके लिए अपने असोक ने कभी भी बहुत धर्म को अपने राज किये धर्म के रूप में स्विकार नहीं किया था इस काल में समाज चार भागे बटा हुआ था वही बाते समाज कितने भाग में चार सिल्पी कारागार सेन कारीगर सेन जंचंक्यां के दिश्टी कोन से दूसरा स्थान निरिक्षक और सभासद इसमें कहीं भी दासपर्था का प्रचलन नहीं था कहीं भी दासप्रथा का प्रचलन नहीं था हो गया अब कोश्चन बुचेगा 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 कोश्चन बुचे क्या करते हैं हाई देश पीज नदी के किनारे यूदुवा वहीं से लोट गया रे पगला लोटते समय पोटना पर भी आकर्मन किया था सिकंदर का कर्मन वहां भी हुआ था लोटते समय उसे अपने छेत्र में किया था अब देखो मौर्जकाल में इस्तरी की दसा बहुत अश तक्षिला में क्या था बाबु तक्षिला में बिष्विद्या लेते जहां पर चाना इर्फ कौटilly उर्फ विष्ण गुब्ते खुद अध्यान अध्यापन का किया और अपने सिसे चंदरगुप्त मौर्जका भी परहाए लिखाय थे तक्षिला के अतरिक्त इजैन और व अर्थ वेस्था किस पर अधाय थी तो सब काल में अर्थ वेस्था किर्शी अधाय था चाहे मोर्ज काल में हो या गुप्त काल में हो शिन्दु घाती सबता हो या बैदी काल में हो किर्शी अधाय था अभी भी क्या है भारत की अर्थ वेस्था भारत किर्शी अधारी किर्श परधान देश है। सीता भूमी कहा जाता था और सीता भूमी के अध्यक्ष सीता ध्यक्ष होते थे। अब देखो बावु ध्यान चे सुनिएगा। और अच्छा उपज होता था अच्छी पैदिबार होते थे। तो कोर्सन पुछेगा अध्यव मात्रिक भूमी कैसी भूमी थी तो बिना सीचाई के अच्छे पैदाबार अच्छी किर्शी बाली भूमी को अध्यव मात्रिक भूमी कहा गया। इस काल में सरकारी हलाकी इस काल में सीचाई की भी विवस्ता किया गया था सरकारी खर्च पर हमने कहा था चंदगुप्त मोर्ज ने गुजरात के सौराष्ट परांत में सुदर्सन जील का निर्मान करवाया था और उसके निर्मान की जिम्मारी सौराष्ट परांत के गवर पुष्प गुप्त वैस्च को दिया गया था, जिसकी जानकारी मिलता है, देखो बभू, ध्यांचर सुनिएगा, सरकारी खर्च पर सीचाय बेवस्ता एवं जील का निर्मान करवाया गया था, जिसका असपस्ट परमान रुद्रदामन का जूना गड़ाविलेक से मिलता है, सुदर संजील का निर्मान किसी ने करवाया था, तो देखो बभू, हमने क्या कहा था, चंद्रगुप्त मोर्ज ने, किसको जिमेबारी दिया था, तो सवराष्ट परम्त के गवर्नर, सवराष्ट परम्त के गवर्नर, सवराष्ट परम्त के गवर्नर, सवराष्ट परम्त क को दिया था स्वाराश प्राम्त के गवरेनर पुष्पगुप्त वह सुच्छा हो गया अब ऐस्ट्राण ऊचो चाराा भूमी मतलब चारागा भूमी अब आब दियानने शुनिए गा मौर्ज काल में जो कुछ पर्मू परकार का टेक्स था बाबु दियान जो सुनना टेक्स कर था जैसे भाग भाग को भू राजा सुकर कहा गया बली एक परकार का धार्मिक कर था एक परकार का कैसा कर था बली एक परकार का भू राजा सुकर या यहां पर लिख देंगे धार् अशोख ने अपने राजियाविशक के दसमें बर्ष में ब Bene घ्या किया तरह किया और Lombuni में कमणक Money के ऐस्तूप को द१ुना करवाय था, धार्मीकर बली में कया किया था भी भूबिध्यान चे सुनीजिएगा कोश्चन गुछरा हीरन क्या था तो नगद रूप में किया जाने बाला कर नगद रूप में दिया जाने बाला कर को हीरन कहा था खुब पुछता है भाग पुछता है बली पुछता है परने एक युद्ध कर था जिसे आपात कर कहा जाता है अब देखो, अगला चीज का रहा है, मौर्जकाल में, सिक्का कैसा था, ध्यान से सुनिएगा, हमने कहा था, पंचमार्ग सिक्काजी से आहत सिक्का कहेंगे, लेख बीहिन सिक्का कहेंगे, 99% चांदी, 1% तामबा, जो महाजनपद काल में परारम हुआ, और मौर्जकाल तक च चलता रहा, आहत सिक्के का प्रचलन था, आहत सिक्के को क्या कहेंगे, पंच मार्क सिक्का कहा गया, या इसे ही क्या करते है, लेख भीहीन सिक्का कहा गया, अब देखो, इस काल में हलांकि तांबे के सिक्के को काकनी और माशक भी कहा गया, बड़ी सुन्दर चीज है, देखो बार आहत सिकhा ध्यान सुनीज़वा अअध सिकhा हो गया 99% चांदी 51% तामबा लेकिन केवल तामबे के सिकhा को काकनी या मांशक काकनी या मांशक कहा गया इस काल में बैपारबानिश दोनों बहुत अच्छा था अस्तिलमार्ग और जलमार्ग दोनों से होती थी अब देखो मौर्जकाल में उद्योग में सबसे परमुक था सूती बस उद्योग कोश्ण बताइए थे कि बहुत धर्म को परथम का पर्थम उपा सक बनारस के स्रेष्टी यस थे तो वेपारी के परधान को क्या कहेंगे स्रेष्टी यस आया अब देखो बहुआ इस काल में सबसे लंबा सरक निर्मान के पताधिकारी को क्या कहते एक गुरो नुमाई अब देखो सबसे लंबा सरक था तक्षिला से लेकर बंगाल तक मतलब तक्षिला कहां उत्तर पस्षिम में और बंगाल कहां पूरब में तक्षिला से लेकर बंगाल मौर्ज काल में लोककला और राजकिय कला दोनों का परमान मिलता है लोककला का मतलब हो गया कि जो आर्किटेक्ट जो ब्यक्ती विसेश था राजकिय कला का मतलब हो गया जो राज विसेश था राज विसेश राजकिय कला के अंतरगत किस किस का तो अभिलेक का परमान मिलता है सिलालेक का पर्मान मिलता है, गुफालेक का पर्मान मिलता है, अब देखो, राजकी कला के तद बिविन परकार का सिलालेक, अभिलेक और गुफालेक का निर्मान करवाए गया, असोक के काल में, जबकि लोग कला में बिविन परकार के मुर्ती का निर्मान करवाए गया, कोश और दिखनन में ऊत्खनन होता द खुदाय होता है तो एक बहुत वड लंबे हैables can you safe free नीव me अफंटि मिला है लिक का मुरति मिला है जो बरत मान में पटना म्युजियम में स्थित है और सासाथरी मेरता में पटना म्युजियम श्थित आप लकरी का बरा बरा पीलर, राजा कमल लकरी का बना होता था, गुप्त काल में फाहियान आया 399 से 414 स्वी तक राता, बाप परेबाप कहा कि भाईया, आइशन आइशन पीलर था कि मनुस तो नहीं बनाया होगा, कोई देब ये चीज आकर बना दिया होगा, देखो मौर्ज काल में राजा कमल लकरी का बना होता था, इस महल के बारे में फाहियान ने कहा कि ये महल मानव के द्वारा निर्मीत नहीं बलकि देबता होने, मतलब फाहियान ने कहा कि बिसकर्मा भागवान आये होंगे, और बिसकर्मा भगवान भागवली और हिरन टेक्स, हर्स बर्दन के टाइम भी चलता था चली बहुत अच्छा बताएंगे भाग बली और हिरन या हिरन नगद कर था भाग था भूमिकर जो एक बटा छो से एक बटा चार अब बली था एक प्रकार का धार्मिकर था जो हर्सबर्धन के काल में भी चलता रहा अब देखो बाबु ध्यान से सुसा एवम यूरोपीये च्छत्र के महल से किया है जो इसाई धर्म का चर्च का महल होता है तो ध्यान सुनिए का क्यों सुनिए गार्मिया क्योंड की इसाई धर्मिकर चलता है लाजकी एकला का सरबाधिक विकास हुआ अब देखो बाबु ध्यान से सुनिएगा कोश्चन बुचेगा कि असोक के चौदा सिलालेक अब अंतिम टॉपिक यही है असोक के चौदा सिलालेक आप लोग पर लीजेगा एक बार लकरी का लरकी नहीं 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 भाई लकरी का बना होता है आप लोग कितना सुनते हैं लरकी का नहीं बना तो लकरी का उड़ का बना होता है बाप बाप इस सब तो उल्टा पुल्टा सुन लिया बाबु पुश्पलता जी ध्यान से सुनिएगा असी अस्तम का लकरी का महल जो कुमरार पार्क में ही अभी भी अवसेस है अब इस चीज़ को एक बार पर लीजेगा एक बार पर लीजेगा इस चीज़ को ध्यान से सुनिएगा अब देखो असोग के चौदा सिलालिक पर्थम सिलालेक में अहिंसा पर बल दिया गया, मतलग पशु बली की निंदा किया गया, पर्थम में अहिंसा पर बल दिया गया, पशु बली की निंदा किया गया, दूसरे में जन कल्यान कार्ज की चर्चा किया गया, इसमें कहा गया मनुस चिकितसक और पशु चिकितसक, त तीन राजुक युक्तक और प्रादेशिक की नुक्ति की चर्चा किया है असोक के द्वारा नुक्त किया गए तीन में तीन पदादिकारी इस अभिलेक में धार्मिक नियम का भी उल्लेक किया गए ध्यान सुनिएगा तीसरे में धार्मिक नियम तीन में तीन राजुक युक् चौते सिलालेख में क्या कहा गया चौते में धम का महत क्या कहा गया युदिनिती को सुरी युदिनिती को त्याग कर धम निती के पालन करने की बात कहा गया युदिहिरन एक कर था जो नगध रूप में दिया जाता था अब देखो चातूर्थ में कहा गया कि मैंने युदिन पहंसी, दूम महामात्र की न्युक्ती किया, किस में कहा गया पांच मित, फिर से एक pills करते हैं, हमने क्या कहा पर्तम Śिलाले की में क्या है बाबु पशुब अलीख किया गया, दूसरा इक शिलाले कि में जन कल्यान की बात किया गया, तीन में धार्मिक नियम और तीन पदाधी का तीन में धार्मिक नियम और तीन प्रादिकारी की नुक्ति युक्तक राजुक और नुक्ति युक्तक राजुक और प्रादेशिक चार में कहा गया मयूद निति को त्याक कर धम निति अपना लिया हूं पांच में क्या कहा गया धम निति को परचार परशार करने के लिए राज्यावीशिक के तेर्मे बर्ष में एक नया पदादिकारी धम महामात्र की न्यूकती पांच में सिलालेखे में छट्थे में चलेंगे तो छट्था में कहा रहा है कि जन कल्यानकारी कार्ज के लिए दूत उनसे आकर कभी भी आकर मिल सकता है अब देखो बाबुध्यान स सुनिएगा आमनियंत्रन छट्थे में कहा गया आमनियंत्रन सात्मे में कहा गया सभी धर्म के मानने बाले लोग क्या करें तो सभी धर्म के मानने बाले लोग आपस में मिल जुल कर रहे हैं संयम बना कर रहे हैं आठमे सिलालेक में कहा गया बहुत धर्म स्विकार करते ही ध परती बंद लगा दिया और सच भेट एवं सच्चे सिष्टाचार का भी उल्ले कहा दस में धम का महत और धम के महत के बारे में कादेश दिया कि असोक ने इस अभिलेत के माध्यम से यहादेश दिया कि राजा तथा उच्छ परादिकारी हर छन हर समय किस के बारे में सोचे तो अपने प्रजा के हित के बारे में सोचे एगारम क्या कहा गया ब्रामन और सर्वन को असोक के द्वारा या सासक के द्वारा दिये गए दान की चर्चा है एगारम क्या कहा असोक के द्वारा ब्रामन और सर्वन को दिया गया दान और इसी में कहा गया धर्म के बर्दान को सर्वतक्रिष्ट माना गया है 12 में महिलाओं पर परतिबंद महिलाओं पर रोक टुक लगाने के लिए महिलाओं के कार्ज करम पर रोक टुक लगाने के लिए महिला महामात्रिया इस्तरी महामात्र की नुक्ति और कुछ बिदेसी राज की चर्चा किया गया है कुछ बिदेसी राज तेरमा में क्या कहा गया तेरमा में कलिंग यूद अच्छोदमा में कहा गया कि भईया हम बहुते कह दिये है बहुते किये हैं जिसमें थोरा ही लिखा परा है जिसका लिखा परा नहीं है जो नहीं लिखा गया है उसकी जिम्मार मैं नहीं लेखक तीबर है लेखक तीबर है कल मैं इसको याद करा दूँगा एक बार एक बार बेटा पर क्या आना कल इसको याद करा दूँगा इसके बाद का टॉपिक कल स्टार्ट करेंगे मोर्योतर कल इसमें पुश्मित सुंग के द्वारा सुंग बंच और बशुदेव के द्वारा कन बंच और फिर इसके ISP के टाइम हो गया है टॉपिक को हमको किलियर करना था टाइम हो गया है तो 11 में 11 रुप्य का दान कल हम लॉजिक लगा के याद करवा देंगे किलियर आठ वज़े से हम लोग टेस्ट का डिस्कसन पांच में भॉलूम का करेंगे चले बहुत ही आज टप चीज जल्द खतम कर दिये आज वला सर एक बार कल परा दीजेगा बहुत असान चीज था भाई ये तो बहुत असान चीज था अच्छा से कल नहीं पर ना देख भाई या फिर से एक बार बतायते है या एक बार कल मैं फिर बता दूँगा बर्शा जी गुडूलाल जी नहा जी तो फिर बहुत फास्ट पढ़ा रहे हैं सर देखो नितीज कमार यार बहुत फास्ट आच्छाट पठक हो गया बहुत अशी बात है तो कल इस टॉपिक को विकास कमान मौर योत्तर कालें परविस कर जाएंगे तब तक के लिए जाहिंद आठ बजे से मिलते हैं अप्लिकेशन पर तेस्ट डिसकेशन संक्या पांच में आठ बजे से धन्य बाद और कल मंगल बार है 20 तारिक है मैत का और रिजनिंग का नया बैच आ रहा है एंटी पीसी एस्प झाल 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 झाल